नमस्कार अच्छस बहार में आपका स्वागत है रियासना आपके साथ है उम्मीद है आप सब सुरक्षित हैं आपको हम बताएं कि पटना में एक टाइम था ऐसा कि जहां कभी भी कोई भी मॉल्स नहीं थे लेकिन प्यनम मॉल खुलने के बाद बहुत सारे चोटे बड़े मॉ को आज लेकर आए हैं जमाल रोड पतना के जमाल रोड के वेस्ट साइड मॉल में आप हमारे पीछे देख सकते हैं यहीं है विल्डिंग यहां का और बिल्डिंग को है वो पूरी तरह से सैनिटाइस कर दिया गया है हमने स्टोर मैंने से बात करने की कोशिश की और अंदर जाने की भी प्रविशन ली लेकिन हमें बश्तोर मों मला बाया उनके प्रोटोकॉल के कारण लेकिन हम आपको बाहर से ही यहां-का जो नजारा दिखाते हैं चाहंगे कैमरे को आप स्टाफ मेंबल तरफ मुरा सकते तो दिखाएढ़े स्टाफ मेंबल जो यहांके दिखु स्क्रीनिंग भी हो रही है और यह लोग पूरी सुरक्षित हैं मास्क और शील्ड के साथ हम आपको बताएं कि हमने से जितने भी बाते की वहां के जो एलेवेटर लगे हैं अंदर में उन सभी को बार-बार सैनिटाइज किया जा रहा था हमारे सामने भी और साथ ही साथ जो ट आपको हम बताएं कि स्ट्रीम करने के बाद उसे वापस फ्लोर पर लाया जाता है यानि कि अगर हम कपड़े ट्रायल कर रहे हैं तो दूसरा व्यक्ति उसी कपड़े को ट्रायल करता है लेकिन वह साफ किया जाता है उसे और स्ट्रीम के द्वारा उसे साफ किया जाता है उस वज़ा यह है कि social distancing maintain करना है बहुत भीड भी नहीं लगाना है तो यह reason के कारण 3-4 malls जो है वो भी खोलने के permission नहीं दी गई है हमने कुछ दिन पहले खबरों में यह भी सुना था कि जो जितने बड़े-बड़े तो यह सारे reasons हैं बिहार में जो है कोरोना का संक्रमन कम नहीं हुआ है और इन फैक्ट पूरे देश में ही लगतार केसे से आ रहे हैं बाकी जगह थोड़ा-थोड़ा से बिहार पटना में खास तौर से यही हमें कोरोना से बचा सकता है इस बात को आप ध्यान रखिए जब तक वैक्सीन नहीं आ जाता है हमारे पास इन दोनों के सिवाय कोई पाई नहीं है तो बात को गवार पर रखिएगा अगले खबर के साथ आपसे हम फिर से रुबर हों तब तक के लिए आपसे विदा लेंगे धन्यवाद